Hello students, welcome to our YouTube channel Logic On. So इस सेशन में हम geography के कुछ क्वेश्चन करने जा रहे हैं कि जैसा कि आपको पता है कि CGL में 60 डेज से भी कम का टाइम बचा, तो हम एक क्रैश कोर्स लॉन्च कर रहे हैं। तो देखिए ये जो सेशन है SSC CGL, CPO, CHSL, MTS सबके लिए ज़रूरी है, मतलब आप देख सकते हैं। देखिए मैं इसमें आपको MCQ form में क्वेश्चन कराऊंगा, क्योंकि अभी हमारे पास टाइम नहीं बचा है कि हम आपको थ्योरी कराएं, क्योंकि पेपर आने वाला 2 महीने में। जिन बच्चों ने पहले थ्योरी कर रखी उनकी रिवीजन हो जाएगी, जिन्होंने नहीं कर रखा था कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए, आपके एग्जाम में काम आ सकते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ते क्या है, which of the following dwarf planet lies in the main asteroid belt. मतलब ने पूछा है कि कौन सा जो ड्वार्फ प्लेनेट है जो एस्टेरॉइड बेल्ट में है। तो पहले क्वेश्चन समझिए एस्टेरॉइड बेल्ट क्या है। जैसे आपको पता है एक अपना प्लेनेट है अपने सोलर सिस्टम में मार्स, और एक है जुपिटर, इसी के बीच में एस्टेरॉइड बेल्ट पाई जाती है, ठीक है। तो यहीं पे एक ड्वार्फ प्लेनेट है, तो उस ड्वार्फ प्लेनेट का नाम क्या है, एरिस, ठीक है। और जो मेक में याद रखिएगा, एक कहाँ पर है, क्यूपर बेल्ट में, क्यूपर बेल्ट में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, ए, एरिस। तो आप बताइए पहले क्वेश्चन में अपने कितने प्लेनेट है टोटल, 8 प्लेनेट याद रखिएगा। प्लूटो प्लेनेट नहीं है, प्लूटो भी क्या है, प्लूटो भी एक ड्वार्फ प्लेनेट है, याद रखिएगा, ठीक है। प्लूटो भी एक ड्वार्फ प्लेनेट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Identify the terrestrial planet from among the following. देखिए प्लेनेट यहाँ पर क्या लिखा है, टेरेस्ट्रियल प्लेनेट। आपको पता होना चाहिए कि अपने सोलर सिस्टम में हमने प्लेनेट को 2 हिस्सों में बांट रखा है। पहला कौन सा है, टेरेस्ट्रियल, और दूसरा कौन सा है, जोवियन। टेरेस्ट्रियल मतलब होता है अर्थ लाइक, मतलब अर्थ जैसे, और जोवियन होता है जुपिटर लाइक, मतलब जुपिटर जैसे। जैसा कि आपको पता है कि अर्थ जो है एक रॉकी प्लेनेट है, क्या है, एक रॉकी प्लेनेट, ठीक है। और जुपिटर एक गैसियस प्लेनेट है, मतलब किसका बना हुआ है, गैस का बना हुआ है। तो देखिए टेरेस्ट्रियल प्लेनेट में कौन कौन से प्लेनेट आते हैं, क्रोनोलॉजी भी समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मान लीजिए अपना सन है, तो सन से हम स्टार्ट करते हैं, सन के बाद पहला जो प्लेनेट आता है वो कौन सा है, मरकरी। मरकरी के बाद कौन सा आता है, वीनस। वीनस के बाद अर्थ, अर्थ के बाद मार्स, ठीक है। और जोवियन में देखिए कौन से, जोवियन में तो सबसे पहले जुपिटर आ गया, याद रखना जुपिटर अपने सोलर सिस्टम का लार्जेस्ट प्लेनेट है, सबसे बड़ा। जुपिटर के बाद क्या आएगा? सैटर्न, ठीक है, जिसको हिंदी में शनि कहते हैं। इसके बाद क्या आएगा? यूरेनस यानी अरुण ग्रह। इसके बाद क्या आएगा? नेपच्यून। ये सब के सब गैसियस प्लेनेट है, याद रखिएगा, ठीक है। मतलब 99% से भी ज़्यादा इसमें गैस है इन प्लेनेटों में। तो इसका आंसर देखिए क्या हो गया? सी, मरकरी, क्योंकि यूरेनस भी अपना जोवियन प्लेनेट है, जुपिटर भी जोवियन है, नेपच्यून भी जोवियन है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The dash radiation belt are giant swath of magnetically trapped highly energetic charge particle that surround the earth. तो देखिए इसका आंसर क्या है, देखिए इसका आंसर है ए, वैन एल। और देखिए ऑप्शन देखिए, ऑरोरा क्या है? ऑरोरा एक फिनोमेना है जो लाइट हम देखते हैं साउथ पोल या नॉर्थ पोल में, ठीक है। क्यूपर, मैंने आपको बताया क्यूपर बेल्ट है जो प्लूटो भी एक ड्वार्फ प्लेनेट है, आप याद रखिएगा। प्लूटो के आगे जो एरिया है उसको हम कहते हैं कूपर बेल्ट। क्या कहते हैं? क्यूपर बेल्ट, इसको हम ऊर्ट क्लाउड भी कहते हैं। और चिंकुक एक विंड है, ठीक है। विंड आपको मैं जब चैप्टर कराऊंगा थ्योरेटिकल उसमें बताऊंगा एयर और विंड में क्या डिफरेंस होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following Galilean moon that was observed in 1610 by the Italian astronomer Galileo? इनमें से क्या देखिए गैलीलियो ने ना बहुत सारे मून डिस्कवर किए थे टेलीस्कोप की वजह से। तो देखिए इसका आंसर क्या है? गैनीमेड। अच्छा, जो गैनीमेड है ये किसकी मून, किसका मून है? जुपिटर का, याद रखिएगा किसका? जुपिटर का। और ये जुपिटर का लार्जेस्ट मून है, सबसे बड़ा। और याद रखिए जो टाइटन है ये सैटर्न का मून है, शनि का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following dwarf planet in our solar system? देखिए इनमें से कौन सा एक ड्वार्फ प्लेनेट है जो अपने सोलर सिस्टम है? इसका आंसर क्या है? सी, मेक में। क्या? मेक में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following planet does not have any moon. देखिए इनमें से किस प्लेनेट के पास अपना मून नहीं है? तो इसका आंसर क्या है? वीनस। जुपिटर के पास भी है, याद रखना जुपिटर के पास कितने मून है? I think 79 है। सैटर्न के पास कितने? सैटर्न के पास अपने सोलर सिस्टम में हाईएस्ट नंबर ऑफ मून है, कितना? 82, ठीक है। यूरेनस के पास भी 3 या 4 मून होंगे, I don't know, आगे देखते हैं। What do you call one of the most famous constellation that can we see during the summer time in the early part of night? पहले तो समझे कॉन्स्टिलेशन क्या होता है। देखिए जो आसमान में कोई मतलब जब भी नाइट का टाइम होगा आपने सप्तऋषि सुना होगा, कुछ स्टार मिलकर एक डेफिनेट शेप बनाते हैं जो हम देख सकते हैं, उसको अलग कर सकते हैं। मतलब सोचते हैं कि वो एक अलग ही मतलब उसको हम देख सकते हैं, इसका एक अच्छी सी फॉर्म बनाते हैं, जिसमें पोलर बियर भी होता है, सप्तऋषि जिसको हम कहते हैं। तो इसका आंसर क्या है? उरस।
मेजर यानी सप्तऋषि मंडल, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following celestial body has a natural satellite named Charon. तो इसका आंसर देखिए क्या है, प्लूटो। प्लूटो की जो मून है उसको हम क्या कहते हैं, चैरोन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, how many natural satellite did Jupiter have as of 31 July 2020। तो इसका आंसर मैं जैसे आपको बताया था, जुपिटर के पास कितनी है, 79, और 82 किसके पास है, शनि के पास, सैटर्न, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is the windiest planet in the solar system. सबसे तेज हवा, मतलब यहाँ पर चलो सबसे तेज हवा चलती है वो सोलर सिस्टम, अपने सोलर सिस्टम में प्लेनेट कौन सा, वो है नेपच्यून। याद रखें नेपच्यून और सबसे दूर भी है, जैसा आपको मैंने बताया क्रोनोलॉजी याद रखिएगा, ये सन हो गया, सन के बाद अपना क्या हो गया, मरकरी हो गया, मरकरी एम लिख देता हूँ, मरकरी के बाद क्या होगा अपना वीनस होगा, वीनस के बाद क्या होगा अर्थ होगा, अर्थ के बाद क्या होगा मार्स होगा, मार्स के बाद जुपिटर होगा, जुपिटर के बाद सैटर्न होगा, सैटर्न के बाद क्या होगा आपका यूरेनस होगा, उसके बाद क्या होगा नेपच्यून। तो क्रोनोलॉजी आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, after full moon day every night the size of bright part of the moon appear to become thinner and thinner. On the 15th day the moon is not visible, dash is known as. देखिए अब जैसे बात एक कॉन्सेप्ट होता है फुल मून और हाफ मून का, तो देखिए इसका आंसर क्या है बताइए, आप कमेंट भी कर सकते हैं क्या न्यू मून डे अमावस्या के, जब आपको पता है न्यू मून डे में मून हमें दिखाई नहीं देता, ठीक है ना, उसको हम कहते हैं न्यू मून डे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following period is meteor shower named Aquariids generally visible from earth. देखिए तो करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया, तो बताइए कि मीटियोरॉइड जो गया था, मीटियोर गया था धरती के, मतलब ऐसे हमने विजुअल था, हमने देखा, तो बताइए कौन से महीने में गया था, बताइए, गेस कर रहे हैं? अरे नहीं देखा आपने, दिसंबर और जनवरी में गया था। In which of the following months may the meteor shower named Lyrids be seen from earth. देखिए अभी करंट अफेयर का क्वेश्चन है, geography से रिलेट करके दिया था, तो देखिए इसका आंसर क्या है, अप्रैल, अप्रैल महीने में देखा जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following planet has no satellite. जैसा कि मैंने आपको बताया कौन सा है, हाँ मरकरी, मरकरी के पास एक भी नहीं है। How many the brightest star in the constellation called Great Bear made up. देखिए तो कॉन्स्टेलेशन एक डेफिनेट शेप बनती है, जैसे सप्तऋषि बताया था आपको, यूरस मेजर बताया था, तो एक ऐसे एक कॉन्स्टेलेशन बनता है ग्रेट बियर, बताए उसमें कितने स्टार हैं, तो इसका आंसर आपका 9, 9 स्टार से बनता हो। अगला क्वेश्चन है, which of the following planet has the most number of moons. Question करने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको पहले बता रखा क्या, सैटर्न, शनि ग्रह का सबसे ज़्यादा कितने, 82। बिग बैंग थ्योरी एक्सप्लेन, अच्छा बिग बैंग थ्योरी क्या एक्सप्लेन करती है, origin of universe, George Lemaitre की थ्योरी थी। इस थ्योरी में क्या था, इन्होंने कहा था कि पूरा जितना भी हमारे यूनिवर्स का मास है वो एक सिंगल पॉइंट में था, जिसको हम कहते हैं सिंगुलैरिटी। इसमें एक्सप्लोजन हुआ, बाद में पूरा फैलने लगा, एक्सपेंड करने लगा, तो आके यूनिवर्स बना, ठीक है। ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What do you call the point in the orbit the moon और satellite which is nearest to the earth. देखिए अर्थ के जो मून है कई बार सबसे नियरेस्ट होता है, मतलब पास में होता है, कई बार बहुत दूर होता है। तो जो पास में होता है उसको हम कहते हैं पेरीगी। क्या कहते हैं? पेरीगी, मतलब अर्थ के नज़दीक। ऐसे जैसे सन को भी कहते हैं, सन का भी जो सन हमारे पास में होता है उसको पेरीहीलियन कहते हैं, सन जब अर्थ से दूर होता है उसको एपीहीलियन कहते हैं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। IC 1101 इसे क्या है? एक गैलेक्सी है। क्या है? गैलेक्सी, इलिप्टिकल गैलेक्सी। जैसे आपको पता है गैलेक्सी होती है, इलिप्टिकल गैलेक्सी होती है, स्फेरिकल गैलेक्सी होती है। ऐसी IC 11101 एक गैलेक्सी है। The approximate period between two consecutive moon in new moon day, बताइए कि दो न्यू मून डेज होते हैं, जैसे मैंने बताया जिसको अमावस भी कहते हैं, दो मून के डे के बीच में कितने दिन का गैप होता है? तो इसका आंसर है 29.5, ठीक है, मतलब लगभग 29 से 30 दिन का होता है। How many natural satellite does the Venus है? वीनस के पास कोई भी नहीं है, याद रखिएगा, वीनस और मरकरी के पास कोई भी वो नहीं है, नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। What is the radius of moon? बताइए अब मून का रेडियस कितना है, कोई बता सकता है कितना है? डी आंसर इसका, ठीक है, 1.74 into 1.10 के power 6 metre. During the phenomena of aphelion, जैसा मैंने आपको बताया एफीलियन मतलब अर्थ और मान लीजिए अर्थ है और एक सन है, इनके बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस होगा तो उसको एपीहेलियन कहते हैं, और मिनिमम डिस्टेंस को पेरीहेलियन कहते हैं, ठीक है। इसका आंसर क्या है? D, 152 million kilometre. Okay, अगला question, dash is the no longer considered as the planet with earth solar system. जैसे मैंने आपको बताया था प्लूटो, प्लूटो क्या बन गया? ड्वार्फ प्लेनेट है, ठीक है। अगला question, which planet is made up of thick white and yellow cloud of sulphuric acid. बताइए कौन सा प्लेनेट है जो सल्फ्रिक एसिड से बना हुआ है? तो बताइए इसका आंसर क्या है? वीनस, ठीक है, व्हाइट तो ठीक है, और वीनस ना, इसीलिए वीनस सबसे ब्राइटेस्ट प्लेनेट भी याद रखिएगा, सबसे ब्राइटेस्ट प्लेनेट है, ठीक है। और इसको वीनस को हम अर्थ ट्विंस भी कहते हैं। वीनस को क्या कहते हैं? अर्थ ट्विंस, मतलब बिल्कुल अर्थ जैसी है साइज में, ठीक है, एटमॉस्फेयर इसका अलग है पर अर्थ जैसी, ठीक है। अगला क्वेश्चन था, magnetic field is responsible for the earth बताइए इसका आंसर क्या है? मैग्नेटिक फील्ड जो देखिए अर्थ की एक अपनी मैग्नेटिक फील्ड है, उसका वो किसकी वजह से? वो है आउटर कोर की वजह से। किसकी वजह से? आउटर कोर की वजह से। देखिए आउटर कोर क्या है, देखिए जैसे हम ये हमारी अर्थ है, इसको तीन लेयर में हम बांटते हैं, ठीक है। माफ़ करना मैंने पिकासो से ड्राइंग का कोर्स किया इसलिए मेरी ड्राइंग थोड़ी अजीब है। क्रस्ट सबसे ऊपर वाला हिस्सा होता है, उसके बाद आता है मेंटल। क्या आता है? मेंटल। मेंटल पागल मत समझना, ठीक है। मेंटल को दो हिस्सों में बांटते हैं हम, कौन से में बताइए आपको पता है? अपर मेंटल और लोअर मेंटल, ठीक है। उसके बाद कोर आता है जो सबसे नीचे होता है। कोर को हम दो हिस्सों में बांटते हैं, इनर कोर और आउटर कोर। याद रखिएगा इनर कोर है ना, वो जो आउटर कोर है वो लिक्विड फॉर्म में है और इनर कोर सॉलिड में है। और जो कोर है इसमें कन्वेक्शन करंट की वजह से आयोन्स का जनरेशन होता है, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड रिस्पॉन्सिबल है। मतलब सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल यही थ्योरी है। The moon is example of object. देखिए मून किसका, किस चीज़, which of the following का एग्जाम्पल है बताइए आप, किसका? इसका आंसर है नॉन ल्यूमिनस, गैर चमकदार। हाँ आप कहेंगे सर जी ये तो गलत बता रहे, मून तो हमें रात को चमकता हुआ दिखाई देता है, तो नहीं, मून जो है वो सन से आती हुई लाइट को रिफ्लेक्ट करता है अर्थ पे, ठीक है ना, याद रखिएगा। The process that moves, elevates और build up the portion of the earth crust is called diastrophism. देखिए एक जियोफॉर्मिक प्रोसेस नाम का चैप्टर होगा आपके एनसीईआरटी में, उसको आप पढ़ेंगे तो आपको डिटेल में मिल जाएगा डायस्ट्रोफिज्म, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। When are neap tide produce. Neap tide कब होती है? बहुत ही टाइड, आपको पता है टाइड किसकी वजह से होता है? Gravitational force of moon and sun की वजह से, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है? A. Which of the following planet known as gas giant? कौन है गैस जाइंट सबसे बड़ा? देखिए ये तो टेरेस्ट्रियल प्लेनेट है, ये भी टेरेस्ट्रियल प्लेनेट है भी, तो कौन है? जुपिटर। जुपिटर सबसे बड़ा प्लेनेट है अपने सोलर सिस्टम का। The body glowing in the night sky are known as, क्या कहते हैं उसको बताओ? सेलेस्टियल बॉडी। क्या कहते हैं? सेलेस्टियल बॉडी, ठीक है। Lucifer is another name of the planet. Lucifer किसको कहते हैं? किस प्लेनेट? लूसीफर एक वेब सीरीज है नेटफ्लिक्स पर आप देख सकते हो, बहुत मस्त है यार। तो किसको कहते हैं? वीनस को। और एक मिनट टेक्निकल इशू आ गया, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ ये तो देख लिया था हमने। चलिए, planetary scientist call the thin gaseous envelope around the moon as. देखिए जैसे अपना अर्थ है ना, अर्थ के पास भी अपना एक गैसियस एनवलप है, उसको हम क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर।
ठीक है। ऐसे मून के पास भी है, तो मून के आले को हम क्या कहते हैं? लूनर एक्सोस्फीयर, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। In the sequence of planets in the solar system which planet come in between Mars and Saturn. आपको मैंने बता ही रखा है, ये सन है, सन के बाद मरकरी आएगा, मरकरी के बाद क्या आएगा आपका बताइए? वीनस आएगा, वीनस के बाद अर्थ आएगा, अर्थ के बाद आपका मार्स आएगा, मार्स के बाद जुपिटर आएगा, जुपिटर के बाद सैटर्न आएगा, सैटर्न के बाद आपका यूरेनस आएगा, फिर नेपच्यून आएगा। तो इन्होंने क्वेश्चन में क्या पूछा गया? The sequence of planet in the solar system which planet come between Mars and Saturn. Mars और शनि के बीच में कौन सा प्लेनेट आता है? जुपिटर, ठीक है, याद रखिएगा। How many degree does the earth rotate about its own axis on 1 hour. देखिए अर्थ अपने एक्सिस पे घूमती है, तो अपने एक्सिस पे मतलब कितना? 360 डिग्री घूमती है। मतलब जब अर्थ अपने एक्सिस पे पूरा एक कंप्लीट चक्कर करती है उसको हम कहते हैं वो 360 डिग्री घूमती है। कितने घंटे में? 24 घंटे में। तो सिंपल क्वेश्चन, इसको इसके डिवाइड कर दीजिए, कितना आंसर आ जाएगा? 15 डिग्री, ठीक है। Which of the following outermost solid part of the earth. जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले क्या आता है, क्रस्ट आता है, ठीक है, उसके बाद मेंटल आता है, और मेंटल के बाद क्या आता है? कोर आता है। तो इसका आंसर क्या है? सॉरी क्रस्ट। देखिए मैं भी गलत करना ना, एग्जाम में से गलत मत कीजिएगा, ठीक है। अगला question, which of the following is known as the study of earthquake. Study of earthquake को क्या कहते हैं हम? सेस्मोलॉजी, ठीक है। देखिए हिंदी में तो सबको पता लग जाएगा भूकंप विज्ञान, ठीक है, सेस्मोलॉजी, क्योंकि जनरली सेस्मिक वेव होती है। देखिए सेस्मिक वेव दो तरह की होती है, बॉडी वेव्स और सरफेस वेव, ठीक है। बॉडी वेव्स दो तरह के होते हैं, एक बॉडी वेव्स हो गया और एक हो गया आपका सरफेस वेव्स, ठीक है। जो बॉडी वेव्स है दो तरह के होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी, एस पी वेव और एस वेव भी कहते हैं इसको हम, ठीक है। सरफेस वेव याद रखिएगा, ज़्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। Which of the following is outer layer for that is made plates which fit together like a jigsaw. बताइए इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए, लिथोस्फीयर। याद रखिएगा क्या है? लिथोस्फीयर। गलती से स्टेनोस्फीयर मत कर दीजिएगा, इसका आंसर क्या है? लिथोस्फीयर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The solar eclipse occur when. देखिए सोलर इक्लिप्स दो तरह के इक्लिप्स होते हैं, एक लूनर इक्लिप्स होता है, ठीक है। लूनर इक्लिप्स कैसे होता है कि सन और ए मून, जो सन मून, जो सन है ना, जो मून है सन के आती हुई जो लाइट रिफ्लेक्ट करता है अर्थ पे, और ये लाइट जो जा रही है मून पे वो कहीं ब्लॉक हो जाए अर्थ की वजह से, उसको हम कहते हैं लूनर इक्लिप्स। तो सोलर इक्लिप्स कब होगा? जब मून आ जाए सन और अर्थ के बीच में। तो इसका आंसर क्या है? The moon comes between earth and sun, D, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Europa is a natural satellite of, बताइए यूरोपिया किसकी नेचुरल सैटेलाइट है?
जुपिटर की, ठीक है, याद रखिए। वैसे आपको सैटेलाइट याद कर सकते हैं, पर अगर आपको देखना पड़े, मतलब जब भी सैटेलाइट से क्वेश्चन आए तो आप सैटर्न या जुपिटर पे टिक कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वही ज़्यादातर आंसर होता है। In the life cycle of star stage nebula, हाँ बताइए नेबुला क्या होता है। जब एक आपको बताओ स्टार, इसको बेसिकली हम जब चैप्टर में पढ़ेंगे स्टार फॉर्मेशन, मतलब तारे कैसे बनते हैं, ठीक है। The stage when the outer layer expand, cool down and become the less bright, नहीं ये नहीं है, इसको मैं आपको समझाऊंगा जब आपको मैं थ्योरी कराऊंगा। The last stage of his life, नहीं लास्ट स्टेज भी नहीं है। एक cloud of dust and hydrogen, हाँ नेबुला क्या होता है, एक रोटेटिंग क्लाउड होता है ना, ऐसे ऐसे करके, मान लीजिए जैसे क्लाउड, इसमें डस्ट है और ये अपनी ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से घूमने लगता है, ठीक है, उसको हम कहते हैं नेबुला, ठीक है। Which of the following planet is not a Jovian planet, देखिए क्वेश्चन एसएससी देखिए कितने बार क्वेश्चन रिपीट कर रहा है, बताइए कौन सा नहीं है, मार्स। बाकी के सब जोवियन और जुपिटर सबसे बड़ा, सैटर्न के पास सबसे हाईएस्ट लार्जेस्ट क्या कहते हैं हाईएस्ट नंबर ऑफ वो है satellite. Baily's bead can be observed during an, बताइए बेलिस बीट्स क्या है, बेली बीट्स क्या है, पहले आप ये बताइए कि बेली बीट्स है क्या, मुझे कमेंट करके बताइए। ये जब टोटल, सो देखिए सोलर इक्लिप्स भी कई तरह का, जैसे एनुअल इक्लिप्स होता है, एनुअल इक्लिप्स होता है, एनुअल सोलर इक्लिप्स होता है, ठीक है, वैसे एक टोटल सोलर इक्लिप्स होता है, तो आपको ये देखने को मिलेगा टोटल इक्लिप्स के दौरान, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the weight of an object on the moon is equal to the weight of earth. बताइए जो चांद पे किसी वस्तु, मतलब चांद पे कोई ऑब्जेक्ट है उसका वजन है, वो वजन अर्थ पे कितना होगा, तो बताइए इसका आंसर क्या है, 1/6, ठीक है ना। Which of the following statement about Ganymede is not, it is bigger than Mercury, हाँ मर्करी से बड़ा। It is largest natural satellite in solar system, ये भी आपको पता है सबसे बड़ा। It is the only moon not as own internally generated magnetic field, ये भी सही है। It revolves around the Saturn, ये कैसे हो सकता है भाई, सैटर्न के अराउंड कैसे रिवॉल्व करेगा। देखिए नेचुरल सैटेलाइट होता क्या है, मान लीजिए कोई भी, हाँ मैं आपको एक यहाँ पे एक और थ्योरी बताना चाहता हूँ कि जैसे टेरेस्ट्रियल प्लेनेट के पास सैटेलाइट कम क्यों है, क्योंकि छोटे प्लेनेट है, उनकी ग्रेविटेशनल फोर्स कम है। ग्रेविटेशनल फोर्स मतलब वो अपने ऑब्जेक्ट को, मतलब आप अर्थ के पास एक ही सैटेलाइट है मून, अर्थ सिर्फ अर्थ उसको ही होल्ड करके रखिए, पर जुपिटर देखिए कितना बड़ा, इसीलिए इसने 79 मून को होल्ड करके रखा अपने ग्रेविटेशनल फोर्स से, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, डी।
What is the periodic Halley comet? बताइए हेले कॉमेट है कितने सालों के बाद आता है? 75 से 76 साल बाद। ठीक है, तो यहीं पर अपना सेशन खत्म हुआ। Please do like this session और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। ऐसे ही हम आपको इसके बाद हम आपको पॉलिटी की सीरीज भी चल रही है, हिस्ट्री की भी चल रही है, और मैथ वाले सर, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कल से मैथ वाले सर आपका मैराथन लेने वाले हैं 2-2 घंटे की, तो उसको मिस मत कीजिएगा, ठीक है ना। सबसे इंपॉर्टेंट वही है, क्योंकि देखिए जिन बच्चों ने मैथ नहीं कर रखा प्रैक्टिस कर लो अच्छे से, कॉन्सेप्ट हर एक कॉन्सेप्ट कराएंगे, आपका बहुत ही अच्छा जाएगा, और साथ में रीजनिंग भी कराएंगे, तो प्लीज़ उस सेशन को जरूर देखिएगा। चलिए, thank you very much.